नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Gyanodya Academy Hanumangarh junction के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। देखिए, कक्षा दस की जो हिंदी की पाठ्य पुस्तक है उसके काव्य खंड में हम चैप्टर फर्स्ट कर चुके हैं सूरदास, चैप्टर सेकंड तुलसीदास जी कर चुके हैं हम लक्ष्मण परशुराम संवाद, चैप्टर नंबर थर्ड कर चुके हैं हम सेनापति जी का ऋतु वर्णन, और चैप्टर नंबर फोर्थ का हमारा पार्ट फर्स्ट वीडियो आ गया था देव जी का, जिसमें हमने देव जी के जीवन परिचय के बारे में और जीवन परिचय बाद पाठ परिचय तथा इसके दो पद्यांश कर लेते और लास्ट पद्यांश हमारा रह गया था। तो आज के पार्ट सेकंड में हम लास्ट का जो हमारा पद्यांश रह गया है उसकी बात करेंगे कि उसमें देव जी क्या कहना चाह रहे हैं। और उसके बाद ज़्यादातर विद्यार्थियों की डिमांड थी कि सर एक बार लास्ट में पूरे की एक बार जो काव्यखंड है उसकी जो भावार्थ है या व्याख्या है वो एक साथ बता दीजिएगा, तो मैं ज़रूर आपको उसके पूरी व्याख्या आज के वीडियो में एक साथ बताऊंगा। तो आइए बात करते हैं आज के हमारे अंतिम पद्यांश की। देखिए, कवि देव जी के हमने सुना था कि गोपियाँ, पढ़ा था कि गोपियाँ किस प्रकार कृष्ण के प्रेम में डूबी हुई है और किस प्रकार गोपी अपनी सखी से तुलना करती हुई कहती है कि भी मेरी हालत इतनी ख़राब हो गई है, जिस प्रकार वो एक मधुमक्खी शहद में गिर जाती है तो वो चाहकर भी बाहर नहीं निकल पाती है, वैसे ही हालत हमारी हो गई, श्री कृष्ण के प्रेम से हम बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। आगे देखिए क्या कहती है गोपी, जहरी जहरी झीनी बूंद है परती मानो। अब देखिए यहाँ वही गोपी अपनी सखी को कह रही है और अपनी सखी को कह रही है कि भी मुझे एक सपना आया है और उस वो सपना अपनी सखी को बता रही है कि उस सपने में उसने क्या देखा है। तो देखिए जो सपना आया उसमें क्या देखा, वो जहरी जहरी झीनी बूंद है परती मानो। जहरी जहरी, जहरी जहरी का मतलब है कि बारिश के झंकोरे आ रहे हैं और झंकोरे के साथ ही झीनी बूंद और नन्ही बूंद गिरती हुई मुझे दिखाई दे रही है। परती मानो, मानो कि गिर रही है। तो यहाँ कोई भी गोपी, जो गोपी है वो अपनी सखी से अपने सपने की बात कह रही है कि झंकोरों के साथ नन्ही नन्ही बूंदें मुझे गिरती हुई सपने में दिखाई दे रही है। गहरी गहरी घटा घेरी है गगन में, और वो कह रही है कि आकाश के अंदर, गगन का मतलब क्या होता है, आकाश होता है, गगन के अंदर गहरी गहरी यानी खूब गहरी काली घटाएं घिरी हुई है। गोपी अपने सपने को बता रही है अपनी सखी को कि झंकोरों के साथ बूंदे की बारिश हो रही है और जो आकाश है उसमें काली घटाएं छा रही है।
आनी कहियो श्याम मोसो चलो झूलीवे को आजू। ऐसे में भगवान, गोपी अपनी सखी को बता रही है कि ऐसे में भगवान श्री कृष्ण ने, किसकी बात हो रही है? भगवान श्री कृष्ण ने मुझे मेरे सपने में आकर क्या कहा? आनी कहियो श्याम मोसो, कि श्री कृष्ण ने मुझे मेरे सपने में आके कहा कि चलो हम झूलीबे को आजू, आओ हम झूला झूलने चलते हैं। झूलेबे का मतलब क्या है? झूलीबे का मतलब है झूला झूलने। आओ हम कहाँ चलते हैं? झूला झूलने चलते हैं। फूली ना समानी भई ऐसी हो मगन में। देखिए क्या कह रहा है इसमें, गोपी कह रही है कि और जब श्री कृष्ण के मुख से मैंने सपने में सुना कि आओ झूला झूलने चलते हैं, फूली ना समानी भई ऐसी हो मगन में, तो यह सुनकर मैं बहुत खुश हो गई और मैं फूली न समाई, मैं ऐसी मगन हो गई कि मुझे और किसी चीज़ का ध्यान ही नहीं रहा। यानी कि जैसे श्री कृष्ण ने कहा कि आओ झूला झूलने चलते हैं, काली घटाएं छा रही थी, बारिश हो रही थी, तो मैं फूली ना समाई और मेरे को इतनी खुशी हुई कि मुझे और कुछ भी दिखाई नहीं दिया। चाहती उठ योई उड़ी गई सो निगोड़ी नींद। देखिए चाहती उठ योई उड़ी गई सो, सो निगोड़ी नींद, कि मैं ऐसा सुनकर उठकर उनके साथ चलने को तैयार हो गई, कि मैं ऐसा सुनकर उठकर उनके साथ चलने को तैयार हो गई, लेकिन उड़ी गई सो निगोड़ी नींद, उस और मेरी जो अभागी नींद है वो उड़ गई। निगोड़ी नींद का मतलब, निगोड़ी का मतलब है अभागी। क्या है कि यह बात सुनकर मेरी जो अभागी नींद है वो क्या हो गई, उड़ गई। सोए गए भाग मेरे जागी व जगन में। ये देखिए क्या कह रहे हैं कि उसके उस समय जब मैं जाग गई तो मेरे जाग जाने से तो मेरे ऐसा लगा कि मेरे भाग ही सो गए। अब ऐसा क्या हुआ कि गोपी के जागने से गोपी को लगा कि उसके भाग सो गए। सोए गए भाग मेरे जागी व जगन में, कि मेरे तो भाग ही सो गए। जैसे ही मेरी निंद्रा खोली तो जैसे ही मैं नींद से जागी, आँखें खोली देखो तो घन है न घन श्याम, कि जैसे ही मेरी निंद्रा खुली, जैसे ही मैंने आंखें खोली तो मैंने अपने चारों तरफ देखा, और मैंने अपने चारों तरफ क्या देखा कि न तो बादल ही घन, घन का मतलब क्या है, घन यानी कि बादल, घन का मतलब क्या है, घन का मतलब बादल, कि जैसे ही मैंने चारों तरफ देखा ना तो मुझे बादल दिखाई दिए और घनश्याम, और ना ही मुझे श्री कृष्ण कहीं पर भी चारों तरफ दिखाई दिए। तो घन का मतलब बादल और घनश्याम का मतलब क्या है, श्री कृष्ण है। आंखें खोली देखो, देखो तो घन है ना घन श्याम। जब भी मैंने आँख, और तब मैंने जैसी निंद्रा से आंखें खोल के देखी, चारों तरफ देखा तो ना बादल है तो ना ही मेरे प्रिय श्री कृष्ण है। वे छाई बूंदे मेरे आंसू हवे दृगन में, और सपने में जो मैं बारिश की बूंदें झंझोरती हुई, झकोरती हुई, काली घटाओं के साथ बारिश की बूंदें गिरते हुए देख रही थी, आंसू हवे दृगन में, वही बूंदे मेरे नेत्रों से क्या बनकर, आंसू बनकर, आंसू बनकर, आंसू, दृगन यानी नेत्र, मेरे नेत्रों से आंसू बनकर बह रही थी या गिरने लगी। तो ये हमारा टॉपिक था चैप्टर नंबर फोर्थ देव का। आइए आप लोगों की डिमांड पर एक बार फिर से मैं आपको इस पूरे चैप्टर का जो है व्याख्या बता देता हूँ। देखिए कवि देव ने श्री कृष्ण के बारे में बताते हुए क्या कहा है। देखिए यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि जिनके चरणों में सुंदर घुंघरू बज रहे हैं, पाइनी नुपुर मंजू बचे, कटी किंकनी में धुनी मधुराई, कि जिनके चरणों में सुंदर घुंघरू बज रहे हैं, जिनकी कटी कमर में करगनी तागड़ी का मधुर स्वर बज रहा है, और जिन्होंने अपने सांवले शरीर पर पीले वस्त्र पहन रखे हैं, और जिनके हुलसे गले में वनमाला शोभा पा रही है, वो मेरे श्री कृष्ण हैं। माथे किरीट बड़े दृग चंचल मंद हसी मुख जंत चुनहाई। ये कह रहे हैं कि मुख रूपी चंद्रमा के समान उनकी मुझे जो है हंसी लगती है। जिनके माथे पर मस्तक यानी मस्तिष्क पर माथे किरीट, जिनके माथे यानी मस्तक पर किरीट यानी कि मुकुट है, जिनके नेत्र यानी कि दृग जो है नेत्र बड़े ही चंचल है, और जिनकी मंद हंसी जो है वो किसके समान, चंद्रमा के समान लगती है। जय जग मंदिर दीपक सुंदर श्री बज दूल्हे देव सहाई। ऐसे श्री कृष्ण संसार रूपी मंदिर में दीपक के समान प्रकाश फैला रहे हैं तथा श्री कृष्ण ब्रज के दूल्हे के समान सबके सहायक बने हुए हैं। धाये में धाये धसी नीराधार हवे जाए फसी उक्सी न अबेरी, री अंग राय गिरी गहरी गही फेरे फेरी ओ घेरी नहीं घेरी। देव कछु अपनो बसना रस लालच लालचिते भई चेरी, बेगी ही बूढ़ी गई पखियां अखियां मधु की मखियां भई मोरी। देखिए क्या कह रहे हैं यहाँ पर, यहाँ ये देखिए कह रहे हैं कि श्री कृष्ण में के प्रेम में डूबी हुई एक गोपी गोपी जो है वो अपनी आंखों की दशा का वर्णन हुए कहती है कि हे सखी धार में धाई दसी, कि मेरी प्रेम रूपी श्री कृष्ण के प्रेम रूपी धारा में जल्दी सी मैं जो है मैं दर घुसती जा रही हूँ, बिना किसी आधार के मैं उसमें निराधार यानी बिना किसी आधार के उसमें फंसती जा रही हूँ और मैं निकलने की कोशिश करती हूँ फिर भी निकल नहीं पा रही हूँ। लेकिन जैसे ही मैंने अंगड़ाई लेने लगती हूँ और ज़्यादा प्रेम रूपी धारा में मैं गिरती जा रही हूँ। गही का अर्थ होता है पकड़ना और फेरे का होता है लौटाना। ये कह रहा है कि मैं चाहकर भी नहीं लौट पा रही हूँ, मैं अपनी आंखों को श्री कृष्ण के प्रेम में जो डूब गई है उसे ले लेकिन फिर भी मैं अपनी आंखों को नहीं पकड़ पा रही हूँ।
कवि देव कहते हैं कि गोपी अपनी सखी को कहती है कि इन आँखों में अब मेरा कोई बस नहीं है। देव कछु अपनो बस ना, कि मेरा अब देव कि इन आँखों में कोई बस नहीं चलता। मेरी आंखें तो श्री कृष्ण के दर्शन की लालची होकर उनकी दासी, चेरी का मतलब होता है दासी, अब तो उनकी दासी बन गई है। गोपी अपनी सखी से तुलना करती हुई कहती है कि मैं बेगी, बेगी का मतलब क्या है यहाँ पर देखिए, बेगी का मतलब यहाँ पर है जल्दी। क्या है बेगी का मतलब? बेगी का मतलब है जल्दी, कि मैं जल्दी ही डूब गई हूँ इस श्री कृष्ण जी के प्रेम में। किस प्रकार, जिस प्रकार एक मधुमक्खी शहद में डूब जाती है और चाहकर भी निकल नहीं पाती है, मेरी भी हालत जो है वैसे उस मधुमक्खी की जैसी हो गई है कि मैं श्री कृष्ण के प्रेम से चाहकर भी बाहर नहीं निकल पा रही हूँ। जहरी जहरी झीनी बूंद है परती मानो, गहरी गहरी घटा घेरी है गगन में। आनी क्यों श्याम मोसो चलो झूली वे को आजू, फूली न समानी भई ऐसी हो मगन में। चाहती उड़ी योई उड़ी गई सो निगोड़ी नींद, सोए गए भाग मेरे जागी व जगन में। आंखी खोली देखो तो घन है ना घनश्याम, वे ही छाई बूंदे मेरे आंसू हुए दृगन में। देखिए यहाँ पर गोपी अपनी सखी को अपने सपने की बात बताते हुए कह रही है कि जहरी जहरी झीनी बूंद परती मानो, ऐसा लग रहा है कि झकोरों के साथ नन्ही नन्ही बूंदें गिर रही है। गहरी गहरी घटा घेरी है गगन में, गगन यानी आकाश, और आकाश में काले रंग की गहरी घटाएं छा रही है। आनी कहो श्याम मोसो चलो झूली बोको आजू, कि श्री श्याम ने मुझसे कहा, मेरे सपने में आकर मुझसे कहा कि चलो अपने झूला झूलने चलते हैं। फूली ना समानी भाई ऐसी हो मगन में, और ऐसा सुनकर मैं फूली ना समाई और ऐसी मगन हुई कि मुझे और किसी चीज़ का भी ध्यान नहीं रहा। चाहती उड़ योई उड़ी गई सो निगोड़ी नींद, सोए गए भाग मेरी जागी व जगन में। मैं ऐसा सुनकर उठकर उसके साथ चलने को तैयार हो गई और मेरी अभागी नींद उड़ गई। उस जाग जाने से ऐसा लगा कि जैसे मेरे भाग सो गए हैं। आंखें खोली देखो तो घन है न घन श्याम, वे छाई बूंदे मेरी आंसू हुए दृगन में। और क्योंकि जब मैंने जैसे ही मेरी निंद्रा खोली, मैंने आंखें खोलकर चारों तरफ देखा तो ना मुझे घन यानी कि बादल दिखे और घनश्याम या ना ही मेरे श्री कृष्ण दिखे। वे ही छाई बूंदे मेरे आंसू हुए दृगन में, और सपनों में जो मुझे झकोरती हुई नन्ही बूंदें गिरती हुई दिख रही थी वही मेरे नेत्रों से आंसू बनकर गिरने लगी। तो ये हमारा पाठ 4 का पार्ट 2 हो गया है। कठिन शब्दार्थ की बात कर लेते हैं। नुपुर का अर्थ क्या होता है? नुपुर का अर्थ होता है घुंघरू। क्या होता है नुपुर का अर्थ? घुंघरू। कटी, कटी का मतलब है कमर। लसे सुशोभित होना, किरीट मुकुट, दृग नेत्र और जुन्हाई मोस्ट इंपॉर्टेंट चांदनी। जुन्हाई का अर्थ क्या है? चांदनी है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे देव के प्रश्न उत्तर के साथ, और 2-3 शब्दार्थ हमारे रह गए हैं, कर लेते हैं। चेरी का अर्थ होता है दासी, चेरी का अर्थ है दासी, बेगी होता है तेजी से, और पखियां होते हैं पंख। तो बहुत जल्द हम मिलते हैं पाठ 4 देव के प्रश्न उत्तर के साथ, अभ्यास प्रश्न के साथ उनको सॉल्व करेंगे। और आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और विद्यार्थियों, जो टेंथ के विद्यार्थी स्पेशल जो काफ़ी डिमांड कर रहे हैं कि सर हिंदी मीडियम से हम ज़्यादा हैं और काफ़ी जगह तक चित्तौड़गढ़ चूरू से बच्चे जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए हिंदी मीडियम की मैथ्स जो है वो बहुत जल्द शुरू हो जाएगी। शुक्रवार या शनिवार को आपका मैथ्स का फर्स्ट वीडियो आ जाएगा हिंदी मीडियम class 10th का, और इंग्लिश मीडियम के वीडियो दो वीडियो, वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।